नमस्कार आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकर शारिश्मान भव मैं हूँ आपके साथ पूजा कविया गुमा अपने इस खास कर्क्रम के जरिये हम आप तक आयुर्वेद पदती और प्राकर्तिक च्विकित्सा के जरिये उपचार के तरीके आपको घर बैठे बताते हैं आज हम चर्चा करने जा रहे हैं आयुर्वेद उपचार के बारे में अलर्जिक राइनिटाइसिस के बारे में तरीका भी है और लक्षणों में भरी हुई नाग, खासी, गले में खराश, लगातार, सिर्दर्द, आँखों के नीचे काले घेरे, अत्यदिक ठकान, पित और एक्जीमा जैसे इसके मुख्य लक्षण हैं। ज्यादतर वसंत और शरद रितू में होता है जो बाहरी एलर्जी के कारण होता है। एलर्जी रानेटिस से जुड़ी बुनियाधी जानकारी, ज्यादा जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ जुड़ी हैं आईरवेदिक चिकित्सक डॉक्टर शिखा प्रकाश, अगर आप एलर्जीक रानेटिस से संबंदित कोई भी सवाल करना चाहते हैं, तो आप हमार साथ कारक्रम में हिस्सा ले सकते हैं, फोन लाइन्स कुल चुके हैं, हमारा फोन नंबर आपकी टेलिविजन स्क्रीन पर है, तो बहुत स्वागत है आपका डॉक्टर हमारे इस खास कारक्रम में, और टॉपिक हमने आपको बताया कि कैसे जो है आज हम एलर्जी, उससे जुड़े लक्षन और उससे जुड़े जो उपाए हैं, कैसे हम आयुर्वेद की माध्यम से उसक्राइब उप्चार कर सकते हैं, इसके बारे में जानकारे प्राप्त करेंगे, अगर आप भी जुड़ सकते हैं, कारक्टर में कोई सवाल है, तो जरूर आप पूछ सकते हैं, अब सवालों का सिलसला शुरू करते हैं, सबसे पहले जानते हैं, कि आखिरकार अलक्षनों की बाद जब किस तरह की बिमारी नमस्कार और मैं एक इन का शुक्रिया करती हूं आज के लिए अलिजिक राइनाइटिस मतलब हमारी जो नांक के अंदे की जो मिपोसल लाइनिंग है उसमें सूर्जिन का आ जाना स्थे वासं का जानाओर्मस का अऑना बिज जो उसम जह होता है तो जब तो जब रदू संधी होती है दो मौसम का मेल होता है तो लुँठी होता है तो ज्प्रिंटीस मतले का शलंते है आखों में खराश करें और आखों में खुझली होना चीके आना नाख का पर जिसने हैं और आज के समय में अगर हम देखे तो लगवक हमारे देश में दस मिलियन लोगों को अल्जीक राइनेटर्स मतलब अपने शिकार में निकराती है बिल्कुल और जैसे आपने बताया है कि राइनेटर्स एक बहुत कॉमन बिमारी है और अलगवक जैसे जो आप इसका प्रतीशत बता रही है वो यकीनन और भी ज़्यादा गंभीर नज़रारा लेकिन क्या इस बिमारी को या यह जिस तरह क्या पूरा संक्रमन है इसको हम किसी क्रॉनिक रूप में मतलब कर वर्ट हो जाती है जैसे कि क्या राइनाटिव के केसे में यह परसुस्टन रहने से एक ताप की प्रॉक्टिविटिटी पे भूच जादा असर करती है कि आप उपकुछ काम नहीं कर पाते हैं फोकस नहीं कर पाते हैं जैसे ऑफस में जो लोग जैसे कि कोई डस्ट होई या कोई आने में अगर आपने घर में पाला कोई पैठ है या फिर पॉलिंस है आप गीचे में गए कुछ भी है तापको खराश होने लग जाती है बुखार होने लग जाता है या फिर खासी होने लगती है तो यह साइब आलर्जिक राइनेटिस के हैं कई बारे की कॉमन लेकिन अगर आप यह नोटिस करें कि मौसम बदलते हैं हर वक्त आपको इस होने लग गए है या बार बार आपको ऐसे इस इस इंटिम्टम्स आते हैं तो यह आलिश्क की बात रही कि यह जो सिंटम्स हैं यह हमें पहचानने होंगे और जैसे आपने कहा कि दो तरहां के जो तो गया इसमें यह जादा होता है बाहरी की कारण होता है कि की कारण भी होता है और आइड़ेड के नुसार जो हमारे जो दोश है वाद पिपकफ जैसे आपका संचेंग और वहता है तो इस मौसम में भी आलर्जी कर्णिशन वर्ती है इसमिनलीं शवर्त्य में बीजब इस कि बचने के वाइयों की बात करें तो घरेलु उपाए पर अगर हम एक नज़र डालें तो घरेलु उपाइश में क्या हो सकते हैं और क्या वह कारगर भी होंगी तो कि न काई हैं कई कोविट के कारण हम सबी लュ Smells द्लेकिन जिस भी चींदे होती है उस अफ ज़रूर बचे यह पहला उपाया हैं डूसर आपको जप ऊब्रॉडि 큰 स्थिम्ट्म्स घराने जरूर करें ताकि कुछ भी अगर अलर्जन है आपके ठोट में है तो आपको भार एक्षपल करते हैं उसके लावा गरम पानी पीचे रहें मौस्तम के नुसरा खाना पीना खाएं जिससे आपका इम्मुन सुस्टम मुझबूत रहेगा अलर्जी की जो कंडिशन ने ऐसा नहीं है कि किसी कि अगर आपका इम्मुन सुस्टम रीक होगा तो हर एक आलोर्जीक या अर्जन से आपको दिक्कत होती है जिसके कारण यह सब आपको लक्शन देखने को मिलते हैं तो जो भी हमें उपाय करने हैं जो भी हमें इसका या फिर कुछ भी घरिलू चीदों को फॉलो करना है वो इसका उप्चार मुम्किन है और अगर एक क्रॉनिक स्टेज पर पहुंच जाता है तो इस दोरान कैसे जो है इसका इलाज हो पाता है देखिए अलिजिक रैनाइटिस का आइवेज में बहुत अच्छा इलाज है और मेरी एक स्पेशालिटी भी है इस बिमारी का इलाज करना इस बिमारी में में डवाई देती हूं इंबो नामक जो की बहुत ही सिग्निसिकेंटिस पे काम करती है और मनीचों को बहुत जादा से फाइदा भी मिलता है तो लबत पींचा महीने में जड़ से बिमारी ठीक हो जाती है लेकिन कोई भी इलाज केवल दवा से ठीक नहीं हो adapts है तो खाइट राओ avons अगर नहीं करें तो उसकी तो क्या इसमें अगर फ़र्म से इसका इसका एसका इसमें करकें किया जा सकता है हूं सब्सक्राइब कर दो कि अगर हम इसके खात्मे की बात करें तो क्या डॉक्टर शेखा पूरी तरहां से हम इसको खत्म कर सकते हैं ऐसा हो सकता है कि कोई ऐसा उपचार हो कि यह पूरा जड़ से खत्म हो जाए जैसे कि मैंने आपको बताया पूजाजी कि कोई भी इलाज अगर हम इसको रूट कॉस्टेटर ठीक करना है तो हमें एक बहुत डीप रूटेड अप्रोच रखनी चाहिए इसके लिए जिसमें हमें अपने आपको पूर्स रूप से बदलना भी चाहिए जिसमें हमारे खान प प्रयास करते रहना पड़ता है और अपने शरीत की देखने करने करती है तो बिल्कुल यह तो राइनाइटिस की जो है बेसिक जानकारी है जो हम अपने दर्शकों तक पहुंचा रहे हैं डॉक्टर शेका हमारे साथ लगातार जुड़ी हूई है आज हम बात कर रहे हैं रा कि साना चाहेंके कि लाया रिफस्टाइल और गाता है तुड़ेफसटाइल पान का बहुत खराब होना, हमारे जीवन शहली का बहुत बिगर जाना, साथ में कई तर्थे हैं, जैसे कि हम लोग का सुबह समय पे नियुठे है, तो विटमिन डी की कमी का होना, या सब मौसम कि इंसान जम खाना पीना नहीं कहाते हैं, तो कई जड़े की मिनल डेशेंसी होत कि शरीर केल के डी सिर्फ अन्दूनी रूप से कर अजसा चारर हो जाता है, जिसके कारए हमारा या बद ब attackers है बद्ध, पर बद खाल करते हैं, जिम भी जाते हैं, मैं अज सरीर का थिहान लगती है, शरीर का लेता है, तो इन सिरलल लeवर पे अज़े वह एकि रशसें हमार पे शेरी करन जादा है या जॉब्स में है कॉपरेट्स में उन्हें में कुछ जादा लिखती है बहुत ही कम ऐसे में बात करूंगी कि जो बहुत चोड़े गाउस से आ रहे हैं जहां पे यह बिमारियां होती है तो इसका एक सीधा तालमिल में देखती हूं कि आज की शेरी कर में होता है कि यह बच्चों को भी हो सकता है या फिर किस जो है एज ग्रुप को सबसे जादा इससे संक्रमित होने का डर बना रहता है और राइनाइटेस हर एक एज ग्रुप में पाई जाने वाले बिमारी है लिकिन आमोमें जो मेरे पास मरीज आते हैं रगपग और दस सा मिलके वो प्रोलॉंग आस्थमा जैसी अजी बनाता है और कई जब अडर्स में राइनाइटेस रहती है बहुत नम्मे समय तक वह भी आगी आगे आस्थमा में कंवर्ट हो जाती है तो राइनाइटेस को समय में ठीक करना बहुत जरूरी है क्योंकि इसके लिए जो अब हम इसके बात करते हैं तो जाना तर दोएं सिंटम्स पर काम करती है जैसे कि अलर्जी के लिए आंटी अलर्जी काली हमने यह से कभी इसके तो कर दो को चुछ थीक नहीं करते हैं बहुत जरूरी है अब राइनाइटेस में क्या जैसे आपने बताया कि एज ग्रूप की बीबा समानता हैं आगे चलकर क्या यह साइनस भी बन जाता है कि कई बर जो कुछ केसे काॉंप्लिकेटट होते हैं काफी क्रॉनिक हो जाते तो कई बर आगे इसके केस में साथ में देखने को मिलती है तो जब भी हम किसी इस वर्ट की बात करते हैं साइनसाइटिटिस का बतने में तो जब सूजन आती है तो वहां पर इस तरखे के सिंटम्स देखने को मिलते हैं दोनों में डॉक्ट शी का समानता है भी बताईएगा की मैं ताकि लोगों को यह पता चल पाए कि उनको राइनेट इसस है वो साइनस से अक्राश रहता हैं तो इसमें आपको नीजल सिंटम्स होते हैं आपकी कुछ कुछ खराश होगर होती है लेकिन साइनस में डिपेंड करत साइनस जे रहता है कि आपका साइनस कहा पेन पाक्त है अग्रीक साइनस था आपका तो उसके साप से अपको पेन की साइस मनें ज़ेंगी कई इस साइट क्लिनिकल सिम्टम्स इंडे काफ़ी डिफरेंट होते हैं और सब्सक्राइब करते हैं कि इसमें आपको साइसाइटिस है क्या इस तरह के पेशेंट्स में इन्हेलिंग को लेकर भी कोई दिक्कत आ सकते क्योंकि जैसे जब हम बात करते हैं नाक की तो उसका जो मूल काम है वो यही है कि सांस को अंदर और बाहर छोड़ना तो क्या कोई सांस संबंदी बिमारी भी हो सकती है या फिर सांस लेने में तकलीव तक होने नग जाती है तो आपके लंग्स में प्रॉपर ऑक्सिजन सप्लाइ नहीं होती तो बॉड़ी पे हमेशा फटीग रहता है तो राइनाइटिस का मरीज अक्सर चड़ा चड़ा रहता है ठकावा रहता है और उसको बतलब एक फटीज कैसी सिचुएशन बनी रहती है बॉड़ी में नक्टर शिखा ने तो हमने बात की कि क्या इसके जो है सिम्टम्स हैं और कॉजस क्या है कैसे जो है अब बात करना चाहेंगे कि बचाव कैसे किया जाए कैसे हम बच सकते हैं क्या कुछ छोटी छोटी टिप्स हम जो है अपनी लाइफ स्टाइल में अपना सकते हैं जिससे हम अपना बचाव कर सकें और जिससे जो इस तरह की अलर्जी है हम को ना हूँ क्या हमें अपने जीवन में अमल में लाने चाहिए चीज़ें किसी अगर्बती से थूभधी सƏको दिक्कत हो सकती है किछ कुछ कुछ लोग nessa के अठीज से हुँ कि पूरी नीन जरूरो ले तो हमार इमिन सिस्टेम हमेशा रहता है। दूसरा क्य sen ऐसका तो मैं हमलें कि अचल करने मैं रहना है कि अचीक रहता हैं हम। तो इम्यून सिस्टम को मजबूत करना है तो नींद पर भूत घ्यान दे अपना हाइड्रेशन नेवल यानी पानी खूपी है जिनमें साथ का आगला पानी जरूर पी है जरूर खाएं और प्रोटीन जरूर खाना जरूर खाएं और मौसम के नुसार अपना खाना बदल बदल के खाएं जैसे इस मौसम में साग सब्जी को होती है इन चीज़ेशन देना बहुत जरूर है और एक और चीज़ करना चाहूंगे कि जब भी छोटी मोटी आलर्जी होती तो इमेडियेटली सर्फ ट्रीक्मेंट ना करें और चिकित्सक को दिखा कर यह दवाई लें क्योंकि कई पर बॉड़ी भी इन दवाई की आदी हो जाती है तो हमेशा किफी चिकित्सक की कर सकते हैं क्या कुछ ऐसी दवाईयां भी है जिसको खाकर कम से कम जो हम यह इन तरह की बिमारियों से बच सके जैसे हमने करोना के टाइम में देखा लोगों को बहुत ज्यादा जो है अलर्जी हुई काफी सारी चीजों से और सांस की तकलीफे भी लोगों को होने लगी तो अब जरूरी होता है अब जरूरी होता है अब कर दो कि अपने खानपार में शामिल करें अलीक इस्तमाल करें तो इन सब चीजों का ध्यान देना बहुत जरूरी होता है बढ़को लौक्टर शिखा अपने बताया आज और साथी साथ कैसे हमें बचाव करना है कैसे हमें अपने लाइफ स्वाइल में परिवर्तन करना है बहुत शुक्रिया आपका आप जुड़े हमारे साथ और आयुरवेदिक पद्दती से कैसे हम इसकी समापती कर सकते हैं ये आपका सुरा दन बंकरिष चंडरमा